आज बाबा हमें जो मंत्र देते हैं वो है स्मृतिर लब्धा नश्टो मोहा और बाबा कहते हैं देदान तो छुटे ग्रहन आज इस पर थोड़ा विचार करेंगे तो अगर मुझे ठीक से मालुम है तो गीता में नश्टो मोहा स्मृतिर लब्धा लिखा है पर बाबा कहते हैं स्मृतिर लब्धा नश्टो मोहा तो यह बहुत इंट्रेस्टिंग है क्योंकि बाबा कहते हैं कि जब तक स्मृती नहीं आएगी, तो मोह नश्ट कैसे होगा, मोह अशुद्ध है, मोह तो विकार है, और मोह हमेशा पुरानी दुनिया से होता है, पुराने शरीर, पुराने संबंध, पुरानी दुनिया से, क्योंकि विकार का जो connection है, वो पतीत से होता है, पावन के साथ, बाबा कभी कहते हैं, मुझसे मोह रखो तो कहते हैं, शुद्ध मोह रखो, क्योंकि मोह शब्द बाबा के लिए महाता, बाबा कभी यह नहीं कहेंगे कि ज्ञान रतनों का लोव रखो, क्योंकि हमेशा मोह अशुद्ध के लिए ही होता है तो यह जो अशुद्ध विकार है विकार होते ही अशुद्ध है तो जो अशुद्ध है उसका रुझान हमेशा अशुद्ध की तरफ होता है तो मोह हमेशा विकारी दुनिया से होता है मोह हमेशा पुरानी देह से होता है पुराने संबंसंदों से होता है पुरानी दुनिया से होता है और बाबा कहते हैं ये मोह नष्ट कभ होता है जब स्मृति आती है जब आत्मा स्मृति स्वरूब बनती है और बाबा ने हमें बताया है कि स्मृति के साथ समर्थी है जो स्मृति है जो सत्य है वो शक्तिशाली ह कहते हैं, truth is power, तो जो सची स्मृती है, जो सच है, वो बहुत शक्ती देने वाला है, इसलिए जब हम स्मृती स्वरू बनते हैं, जब हमें सत्य की स्मृती आती है, और स्मृती कैसे आती है, बाबा दिलाते हैं, बाबा रोज हमें याद दिलाते हैं, अभी पीछे क्लास कराई थी याद करते-करते याद आ जाएगा तो जैसे बाबा हमें रोज नई बातें सुनाते हैं बाबा हमें वो बातें सुनाते हैं जो हम विस्मृत हो गए है मुरली क्या है? मुरली में पहले-पहले वेकती सुनता है न मुरली तो क्या कहता है पता ही नहीं चलता क्या कह रहा है बाबा कोई अलग हिंदी बोल रहे है लेकिन पता नहीं हिंदी भी समझ में नहीं आती है उसका भाव भी समझ में नहीं आता है कुछ बुद्धी में बैठता ही नहीं है क्यों क्योंकि भाशा तो यहां किये लेकिन बाबा कहां से बोल रहे हैं, उस dimensions बोल रहे हैं, बाबा किस अवस्था से बोल रहे हैं, ज्यान सागर, पवित्रता का सागर बात कर रहा है, तो उनके जो संकल्प है, बाबा का जो mind है, बाबा की जो बुद्धी है, वो हमें समझने में भी बहुत टाइम लग जाता है, कि Baba, Paramdham, नई दुनिया, आत्म, इनके बारे में कभी सोचा था, क्यान में आने से पहले, कभी हमारे, यह सोच के रेडार पर यह नहीं थे यह सब कुछ, और Baba की तो सारी Murali इनी के बारे में होती है, आत्मा के जनम, आत्मा का स्वरोप, बाबा, बाबा का धाम, नई दुनिया, तो बाबा कहते हैं, यह जो different frequency से, different dimension से, बाबा वो बातें करते हैं, जो true है, शक्तिशाली है, लेकिन जिनको हम भूल गए है, और जब बाबा हमें वो बातें रोस करतें चले जाते हैं, तो क्योंकि वो सत्य हैं, और क्योंकि वो हमारा truth है, तो दिरे दिरे वो याद आ जाती हैं हमें, धिरे दिरे हमें वो memory लोटने लगती हैं, और हमें भी समझ आने लगता है, अच्छा, मैं actually एक आत्मा हूँ, मैं तो बाबा कस की संतान हूँ, मैं तो परमधाम निवासी हूँ मैं तो सत्यों की देबता थी, सर्वगुन संपन्न थी, मेरा क्या हाल हो गया है यह, है न तो दिरे दिरे हमें याद आने लगता है तो बाबा केते हैं और यह जो स्मृती स्वरूप की अवस्था है स्मृती लबधा है कि मुझे याद आ जाए मैं कौन हूँ मेरा आदी स्वरूप क्या है अनादी स्वरूप क्या है मेरा पिता कैसा है मेरा गुण स्वरूप शक्ती स्वरूप कैसा है जैसे जैसे हमें याद आता जाता है, तो वो याद की जो स्थिती है, स्मृति स्वरूप की जो अवस्था है, वो बहुत समर्थ अवस्था है, that is a powerful state, तो स्मृति सो समर्थी, जितना हम स्मृति किसको कहेंगे, जो सत्य की स्मृति को, और सत्य की स्मृति जितनी आत्मा को आती जाती है, उतना आत्मा समर्थ स्वरूप बन जाती है, और जब समर्थ स्वरूप बन जाती है, तो फिर ये जो अशुद्ध, अशुद्ध कनेक्शन समने बनाए हैं, देखो जब आपके पास best नहीं होता, तो आप क्या करते हो, second best को चुन लेते हो न, या बुरे को चुनते हो, तो जैसे आत्मा में शक्ती नहीं थी, तो आत्मा ने क्या किया, पतीत संसार, पतीत देहे, पतीत संबंधों से बहुत मोह रखा, उनको आधार बना लिया, उनके साथ चल रहे थे, विकारों को अपने रस का आधार बना लिया, अपने जो भौतिक अस्तित्व को अपना अस्तित्व बना लिया, तो हम इस प्रकार से चल रहे थे, क्योंकि हमारे पास जैसे लंगडा होता है, तो उसको क्या बैसाखी चाहिएगे, बैसाखी के बिना कैसे चलेगा, तो अभी वैसे तो अगर उसको ऑप्शन दिया जाए, कि टांग चाहिए कि बैसाखी तो टांग ही कहेगा, लेकिन अभी उसके पास नहीं है, तो क्या करेगा, बैसाखी से चलेगा, तो ऐसे बाबा कहते हैं, अब हमारी भी बैसाखिया बन गई, क्योंकि आत्मा जो है, स्मृती भूल गई, समर्थी खतम हो गई, आत्मा कमजोर हो गई, तो आत्मा ने इन बैसाखियों का सहारा ले लिया, अशुद मोहो, अशुद लोब, विकार, इनका सहारा लिया आत्मा ने, क्योंकि आत्मा तो आनंद स्वरूप है, तो आत्मा को इस धरा पर आनंद का अनुभव कैसे करे तो फिर ये जो विकारों के आधार से अल्पकाल का सुख आत्मा अनुभव करने लगी तो बाबा हमें कहते हैं कि जब तुम जैसे मैं आता हूँ आप देखों कितनी इंट्रेस्टिंग बात है अगर आप ध्यान से देखें बाबा रोस मुरली में कुछ भी नहीं करते बाबा एक कहानी से सुनाते चले जाते हें बाबा हमसे एक डिफेरंट प्लेइन से बात करते रहते हमें का इस तुस सत्य की मुझा से बाबा बोलते चले जाते हैं और वह बात हम सुनते हैं थोड़ा-थोड़ा बुद्धी में बैठती है फिर धीरे धीरे हमें स्मृति आती जाती है, तो बाबा हमें रोज याद दिलाते दिलाते, बाबा हमें अपनी स्मृति सो समर्थी में स्थित कर देते हैं, और जैसे जैसे हम आत्मा समर्थ बनते हैं, तो फिर ये जो लेटिंग गो, ये जो विकारों को तजना, दान करना, छ तो बाबा कभी हमें यह नहीं कहते हैं, जिसे कोई भी आएंगे, सेंटर पर भी कोई आते हैं, तो पहले पहले पुछते हैं, आप लोगों किया नियम है, कैसे चलना होता है, तो मैं उनको कहते हैं, कोई नियम नहीं है, आप आईए, हमारे यह कोई नियम नहीं है, तो कहते है इसे तो नियम बताते हैं, कि शुद बोजन करना है, ब्रह्मचरे में रहना है, सफेद पहनना है, तो मैं उनको कहते हैं, जब मैं आपको बताऊंगी तब आप करना, अभी आपको कुछ नहीं बताया गया, आप आयो ना सेंटर पर, आप आओ, तो आप देखो कि किसी भी आत् कि भांग नहीं है, तो बैसा कि तो उसकी चीन लेंगे, तो कैसे चलेगा, नहीं हो सकता, तो वो आत्मा हुछ तो कमजोर है, उसे नहीं अपने विकारों को छोड़ सकते, बाबा कभी पहले दिन कहते हैं, यह ऐसा छोड़ जो जो ने, बाबा पहले-पहले वायु मंदल दे आपना की स्तिती संंर्थ अवस्था है और तो समर्थ अवस्था में आत्मा को विकारों को तजना कोई बड़ी बात ने लगते आत्मा को लगता है ये काम, ये क्रोध, ये लोब, मोध, अभिमान ये तो मेरा है ही नहीं ये पुरानी देह मेरी है ही नहीं तो बाबा कहते हैं ये जो जितना जितना हम स्मृती स्वरूप में, समर्थ स्वरूप में स्थित होते हैं तो जो मोह हमने बनाया है अशुद दुनिया से अशुद पुरानी दुनिया से पुरानी देह से उस मोहों से उठना मोह नश्ट करना हमें इतना मुश्किल नहीं रहता क्योंकि हमारे पास बहुत अच्छा सब्स्टिचूट है है न हमारे पास बाबा का प्यार है बाबा का साथ है ज्यान का मार्ग है तो बाबा कहते है पुरानी दुनिया की बातों को छोड़ना संबंदों को छोड़ना बुद्धी से तजना बाबा कहते है रहना तो तुम्हें यही है क्योंकि तुम्हें सेवा करने है लेकिन तुम अभी स्मृति लब्धा नश्टो मोहा हुए हो, तो तुम इस पुरानी खाल से अपने आपको जैसे न्यारा करते हो, और फिल जो सत्यूग में जैसे सर्प खाल छोड़ता है ऐसे छोड़ेंगे, तो इस प्रकार से अभी जो आत्मा ने, देखो आत्मा और शरीर कहां connected ह यहां बुद्धी में, यहां बुद्धी में हमने connect कर रखा है, तो बाबा कहते हैं, वो चो आत्मा वैसे तो आत्मा अलग है, शरीर अलग है, आपने कई बार देखा है, कोई मशीन एसेंबल होके आती है, तो आपको पता ही नहीं कि खुल भी सकती है, मुझे याद है, एक म कुछ कच्रा अंदर रह जाता था, तो मैंने उसको एक दो बार यूज किया, मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, मैंने गए तो गंदी हो जाती है, अभी भोजन में इसको यूज नहीं कर सकते है, तो मैंने उसको ऐसे ही रख दिया, फिर कोई आए तो उन्होंने मुझे सिखाया तो खोल के साफ हो जाती है, इसको ऐसे खोल दिया करो ना, तो ये पूरी साफ हो जाएगा, आप इसको कितनी भी बार यूज कर सकते हो, तो मुझे लगा अच्छा, ये तो खोल के साफ हो सकती थी, मुझे पता ही नहीं है, तो कितनी सारी चीज़ें होती, जो होती, आत्मा अपनी आत्मिक स्थिती में स्थित होकर शरीर से न्यारी होकर बैठ सकती है, शरीर के प्रभाव से उपराम रह सकती है, जो सुनना चाहे, सुने, देखना चाहे, देखे, ना देखना चाहे, ना देखे, बाबा हमें कितना अच्छा एक्जामपल देते हैं, बाजा है, बजाओं चाहो तो ना बजाओ, है ना, तो बाबा कहते, यह इतनी तुन्दबर तुमारी चोईस की रिलेशनशिप है बॉडी के साथ, लेकिन तुमने इस मौह में, मौह से क्या होता है? मौह से उसका प्रभाव हम पर आ जाता है, हिना, हमारी चॉईस खतम हो जाती है, मोह में क्या होता है एक तरफा आप प्रभाव ने डाल सकते हैं आप प्रभावित भी होने लगते हैं और प्रेम में क्या होता है एक तरफा प्रभाव होता है आप जितना चाहें प्रभाव डाल सकते हैं आप प्रभावित होते नहीं है तो बाबा हमें कहते हैं ये चो मो है ये तुम्हारा जो देह के साथ है उस कारण अभी पतीत देहे आज बाबा ने क्या कहा बिमारी करंभोग की निशानी है तो ये जो करंभोग शरीर की बिमारी के थुरू आते हैं वो बिमारी आत्मा को दुख देने लगते हैं क्यों क्यों के साथ मोह बहुत हो गया है लेकिन बाबा केरते हैं इस शरीर से ऐसा मोह तुम्हें हटाना है कि जैसे आत्मा और शरीर बुद्धी से इतने अलग हो जाएं कि जब आत्मा शरीर छोड़े तो जैसे सर्फ खाल छोड़ता है ऐसे बने लेकिन यह अवस्ता कैसे बनेगी स्मृत स्मृति लब्धा से जितना हम स्मृति स्वरूप बनेंगे न मैं कौन हूँ मैं किस की हूँ किस दुनिया की हूँ मेरा वास्तविक स्वरूप क्या है तो अपने निजी स्वरूप में जितना जितना स्थित होते जाएंगे उतना यह जो भान है बाबा केते हैं जो शरीर का भान है वो जो चड़ा हुआ है वो उतरने लगेगा तो बाबा ये बात पहले हमें बताते है फिर हमें बाबा कहते है कि तुम्हें अब स्मृति आई है कि तुम्हें कहां जाना है तो में सुक की दुनिया में जाना है पवित्रता की दुनिया में जाना है तो तुम अभी पांचों विकारों को छोड़ दो तो ये जो स्मृति स्वरूप की मेरा आदी स्वरूप, अनादी स्वरूप और भविश्य स्वरूप कितना पवित्र और निर्विकारी है इस आधार से, इस समय भी जब सारी पति दुनिया है तो इस समय भी आत्मा जो करम करे, वो विकारों के आधार से ना करके श्रीमत के आधार से करना शुरू करते हैं करम सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, मनुषी कहते हैं मौ छोड़ दिया तो घरी छोड़ देते हैं, लोग छोड़ दिया तो काम ही छोड़ देते हैं, अहंकार छोड़ दिया तो अब है हम डॉर्मेट बन जाते हैं, पंचिंग बैक बन जाते हैं, नहीं बाबा कहते ह मैं तुम्हें इस समय जो स्मृती दिला रहा हूं कि मैं आत्मा कौन हूं, शिबाबा की संतान हूं, मेरा परपस, मेरा लक्ष, मेरा करतविक, विश्व कल्यान, तो हम संबंदों के बीच रहते हैं, क्यों कल्यान आर्थ, हम काम करते हैं, पैसा कमाते हैं, व्यवहार में आते ह किस लिए क्योंकि यह सब सेवा के इंस्ट्रूमेंट्स है यह हम दे अभिमान में नहीं रहते तो हमारे पास स्वामान है बाबा ने उसका हमें सब्स्टिचूट दिया है तो दे अभिमान का ऑपोजिट इगोलेस नहीं है कि हमारे पास कुछ भी नहीं है जैसे दुनिया में Egoless is not a good word, अगर कुछ भी नहीं है, तो क्या है, जैसे, कहते हैं, तो बेशरम है, इनको तो कुछ, कोई मान मर्यादा ही नहीं है, तो देभिमान को मान भी कहते हैं, तो कहेंगे इनको तो मान मर्यादा ही नहीं है, तो मान मर्यादा नहीं होना, egoless नहीं होता, लेकिन बाबा क अब मैंने तुम्हें देअभिमान के द्वारा नहीं, मैंने तुम्हें स्वमान से करम करना सिखलाया, तुम स्रेष्ट करम इसलिए मत करो, क्योंकि तुम ऑफिसर हो, क्योंकि तुम घर में मुख्या हो, क्योंकि तुम धनवान हो, क्योंकि तुम शारिरिक शक्ती से संपन हो तुम स्रेश्ट करम क्यों करो? क्योंकि तुम उस करम के लायक हो, क्योंकि बाबा ने तुमें इतना लायक बनाया है, क्योंकि मैं आत्मा गुंड संपन हो, शक्ती संपन हो, विश्व कल्यान कारी पिता की संतान हो, मास्टर सर्वशक्तिवान हो, तो इसलिए मुझे विश्व कल्यान का करम करना है मैं आधार मुरत हूँ दार मुरत हूँ तो बाबा कहते हैं इस आधार से तुम्हें क्या करना है विकारों को छोड़ना है क्योंकि विकारों को छोड़ने में सबसे बड़ी प्राब्लम यही आती है क्योंकि हमारे सारे करम ही विकार के अदार से होते हैं, तो विकारों को छोड़ दो, तो जीने की इच्छा घदम हो जाती है, एक सोचते हैं, विकार ही छुटगे तो फिर करना क्या है, जैसे हमें कोई हैं, कहीं पे भी बात होती हैं, आप तो खाते निये, पीते निये, तो आपको क्या बुलाना या, तो हम भी तो जहां भी रहते हैं, दुआएं देते हैं, दुआइं लेते हैं, एक्सचेंज ओफ एनरजी होते हैं, सब कुछ होता है, तो ऐसे क्या बात है कि मनुश्य क्या सोचता है कि अगर कामी नहीं है लोभी नहीं है मोह नहीं है दे अभिमान नहीं है तो फिर दुनिया से इनका क्या लेना देना है इनको क्यों काम करना है क्यों इनको संबंध में रहना है लेकिन बाबा केते नहीं बाबा देखो जिसको श तब यह है उसको realize करके अब करना है बाबा कहते हैं बाबा भी तो पुरानी दुनिया में आके बैठा है ना तो पुरानी दुनिया में भगवान आके क्यों बैठा है उसको मालूम है कि इसका कल्यान करने के लिए मुझे पुरानी दुनिया में आना पड़ेगा लेकिन अपने गुणशुरूप, शक्ति स्वरूप, ज्यान स्वरूप के आधार से करम करकर इसको स्रेष्ट बनाना है तो बाबा क्येते हैं तुम भी अभी विकारों को छोड़ो तुम्हें स्मृति आई है ना मैं कौन हूँ, मैं किसका हूँ, मेरा स्वरूप क्या है, मेरा लक्ष क्या है तो उस स्मृति के आधार से चलो और ये जो मो है, पुरानी दुनिया से लगाओ है, विकारों का रुजान है, दे का भान है इसको दीरे-दीरे छोडते जाओ, करम करो व्यभार में आओ, लेकिन अपनी वृत्ती, दृष्टी, कृती को पवित्र बनाओ तो बाबा ये बाते आज हमें समझाते हैं और प्यारे बाबा आज हमें कहते हैं, कि बच्चों की रिपोर्ट आती है, कि बच्चे प्रेम स्वरूप नहीं है रिपोर्ट आती, किस कि रिपोर्ट आती है आप में से, बाबा को रिपोर्ट जाती है, कि ये बच्चे प्रेम स्वरूप नहीं है, प्रेम स्वरूप नहीं है, देखो, कोई ये कह सकता है, कि इनको अटाच्मेंट नहीं है, देखो, कई बार ऐसा होता है, कि व्यक्ति जब आ है किसी से निर्मोही है कहेगा लेकिन प्रेम स्वरूप नहीं है नहीं कह सकेगा अगर बच्छा प्रेम स्वरूप है अगर उसके मुख से कड़वे शब्द नहीं निकलते अगर उनका व्यभार जो है मीठा है तो फिर प्रेम स्वरूप नहीं है ऐसी रिपोर्ट नहीं जा सक वो रिपोर्ट तो बहुतों की जाती है ना, इनको तो अब हमसे अटाच्मेंट नहीं रही, यह तो जैसे अलग से हो गए हैं, यह तो जैसे बदल गए हैं, वो वाली रिपोर्ट नहीं कहरें बाबा, बाबा कहते हैं, बच्चों की ऐसी रिपोर्ट नहीं आने चाहिए, कि ब वाली रिपोर्ट बाबा के पास जाती है और ये रिपोर्ट कैसे आती है पता है नहीं भगवान के बच्चे ऐसे बात करते हैं ये भगवान के बच्चे ये इस तरह से बुलते हैं ये भगवान के बच्चे ऐसा विवहार करते हैं तो ये वाली रिपोर्ट बाबा कहते हैं य तो जब हमारे मुर्तियों से भी प्रेम की भासना आती है, आज व्यक्ति देवी देवत्ता के मंदीर में भी जाता है, ऐसे भी मंदीर हैं, जहां पर चेहरा भी नहीं बनाऊता, जहां कई ऐसे भी मंदीर हैं जहां पर सिर्फ दो आखे लगी हैं या कुछ ऐसा है, तो लेकिन उससे भी प्रेम की भासना आते हैं, तो बाबा कहते हैं, तुमसे प्रेम की भासना ना अच्छे बात ने, लेकिन प्रेम की भासना माना लगाओ की भासना ने, प्रेम की भासना माना कोई भी आत्मा हमारे सामने आए, तो उनको ऐसा अनुभव हो, कि ये हमारा कल्यान चाहते हैं, ये हमारी उन्नती की कामना करते हैं, तो बाबा कहते हैं, ऐसे जो प्रेम स्वरूप भासना हैं, वो किसे आती है, वो आती है आतम अभिमानी स्थिती से, क्योंकि आत्म अपनी ओरिजिनल स्थिती में प्रेम स्वरूप है, हमें अभी प्रेम क्या है नहीं मालूम, अभी मालूम है प्रेम क्या है, अभी इस दुनिया में प्रेम क्या होता है नहीं मालूम किसे को, लेकिन आत्म अ और प्रेम का सब्स्टिचूट मोहो और काम विकार इसने वो स्थान ले लिया है अब बाबा केते हैं तुम मेरी याद में रहो तुम मेरी याद में रहो तो फिर से तुम वैसे बन जाएंगे जैसे थे जैसे मैं कई बार विचार करती हूँ कि कई भाईवेने क्या करते हैं ब देखा हैं, बाबा की याद ही बस आत्मिक अभ्या से, मैं आत्मा हूं, मैं शान्त हूं, मैं प्रेम स्वरूप हूं, मैं सुक्स्वरूप हूं अब सबसे बड़ी बात है कि मैं शांत सुरूप आत्मा हूँ, तो शांत सुरूप आत्मा कैसी होती है? उसका रेफरेंस पॉइंट क्या है? इस दुनिया में कोई भी आत्मा शांत सुरूप नहीं है, है कोई आत्मा? कोई आत्मा शांत सुरूप नहीं अभी, कोई आत्मा पवित्र नहीं है, कोई आत्मा नौलेज़फुल नहीं है, कोई आत्मा प्रेम सुरूप नहीं है अभी, तो जब हम कहते हैं मैं शांत सुरूप मैं प्रेम स्वरुप हूँ, नॉलेजफुल हूँ, तो उसका रेफरेंस पॉइंट क्या है, हम कैसे हैं, जैसे आप छोटी सी बात एक विचार करना, मानो मैं आपको कहूँ कि आप है न, एक कच्वे जैसे बन जाओ, आप कच्वे की आक्टिंग करो, आपने कभी कच्वा दे देखा नहीं, देखा ही नहीं आपने कच्वा, तो आप अक्टिंग कर लेंगे उसके, कच्वे का स्वरूप बन जाएंगे, आपने देखा होगा, तो आप उसको कॉपी करेंगे, जब आपने देखा ही नहीं, तो आप कॉपी कैसे करेंगे, मैं आपको कहूँ कि आप है न, एक जैसे बाबा केते हैं तुम देव आत्मा थे अब देव आत्मा कैसे होते हमें पता ही नी तो हम देव आत्मा थे सोचेंगे तो हमारे दिश्य के आएगा देवता लड़ रहे हैं असुरों से तो हमारे भी बुद्धी के अत्रते पनान भीता हैं इस साथ होजार देव इस संकल्प में देव आत्मा में मेरी खना तो आप देखो कि निया के अंदर निया की अभी तो हम जानी होगए अभी तो हम बाबा को याद करते हैं, लेकिन दुनिया के हिसाब से जब कोई प्रेम सुरुप सोचता है, तो प्रेम सुरुप माना केशा, इतना मीठा कि चिटी चड़ जाए। इतना मीठा कि फिर थोड़ी से बात होती है, तो दिल खटा हो जाता है, क्रोध आता है, एक्सपेक्टेशन, दुख सब कुछ आता है, कहते हैं, हमने इतना प्यार किया, इन्होंने मेरे साथ ऐसा किया, अब हमसे कभी किसी के साथ लगाओ ही नहीं होता है, तो हमारा प्रेम ट तो नौलेज़फुल बनो, पवित्र बनो, प्रेम स्वरूप बनो, शांत स्वरूप बनो, तो वो बनने के लिए तुम्हे मुझे याद करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे याद किये बिना तुम्हे उस स्वरूप का आइडिया ही नहीं, कि वो होता क्या है, और मुझे या याद कर सकते हैं किसी को कभी देखा नहीं सुना नहीं उसका कुछ पता नहीं तो कैसे उसको याद करेंगे तो बाबा कहते हैं मैं तो मुरली के द्वारा तुमें रिवील करता हूं मैं कौन हूं कैसा हूं तो बिना मुरली के बाबा की याद नहीं हो सकते हैं तो ये दो बात आतम अभिमानी परमातम अभिमानी दोनों बनना पड़ेगा। आपने सुनी यह पॉइंट ना। बाबा केते हैं, संगम युग में आत्मा सिर्फ आतम अभिमानी ने बन सकते। इजी स्वरूप में स्थित कर सकते हैं। तो ये पहली चीज है। दूसरी चीज है परमातम अभिमानी वनने के लिए हमें बाबा को जानना, समझना, अनुभव करना अवश्यक है। वो अनुभव, वो जानना, वो समझना बिना बाबा की मुरली के नहीं हो सकता। तो कई बार जब भाई बेनों को पूछो आप बाबा को याद करते हैं। मुरली सुनते हैं। किस बाबा को याद करते हैं। कौन सा बाबा हैं। किसको याद करते हैं। तो बिना मुरली के आपको बाबा पता कैसे चलता है। तो कहें हम किसी को याद करते हैं। आप 20 साल से बात नहीं हुए। तो 20 साल से बात नहीं हुए। तो याद क्या करते हो। 20 सार पहले की बात, तो वो तो updated information ही नहीं, आप जिसको याद कर रहे हो, उसके पुराने version को याद कर रहे हो, वो आभी बदल चुका है, तो बाबा कहते हैं, यह जो तुम याद करते हो मुझे, यह तुम भक्ती में जो तुम मुझे समझते थे, उसको याद करते हो, या मैं जो हूँ जैसा हूँ, वो याद करते हो, अब मैं जो हूँ जैसा हूँ, वैसा तो तुमें भक्ती में मालूम नहीं था, यह तो मैं तुमें मुरली के द्वारा बताता हूँ, तो तुम मुरली नहीं सुनते, तो तुम किसे याद करते हो, तुम बाबा को नहीं, बाब देता है, वो जो तुम्हारी उस सोच से मलता है, तो इसलिए बाबा हमें आज बहुत अच्छे से समझाते हैं कि तुम्हें मुझे याद करना है, जितने भी तुम्हारे बाबा आज करते हैं, तुम पास्वे दॉनर बनेंगे, तुम पास्वे दॉनर कब बनेंगे, जब तु बोजन पर बाबा इतना stress दे रहें क्योंकि बाकी time कहो कि बच्चे मुझे याद करो तो बच्चे कहते हैं काम है बुझी है यह काम है इससे बुद्धी निकाल सकते वो काम है बुद्धी निकाल सकते तो दुनिया में भी देखो भगवान की याद और बोजन को connect किया गया है उपवास माना निकटवास करो परमात्मा के नस्दीक रहो तो उस समय भोजन को skip कर दो एक्चुली जो उपवास का system में कैसे शुरूआ था कि तीन टाइम व्यक्ति भोजन तो करता ही है तो उस भोजन को skip कर दिया वो जो आधा-धा गंटा बच्चा उसमें बाबा को याद किया परमात्मा को याद किया लेकिन फिर क्या हुआ याद वाद कुछ ने हुई है ना पहले तो तीन टाइम भोजन को याद करते थे फिर उपवास में सारे दिन भोजन को याद किया सारे दिन सूबे उठते ही आज तो मेरा व्रत है आज तो मेरा व्रत है रोज तो साड़ किया उसमें बाबा का कुछ राह नहीं, तो बाबा के थे भई तुम खालो, कोई बात नहीं, लेकिन भोजन पर मुझे याद करो, बाबा के थे भोजन छोड़ के तु याद होने रहे, तो बोजन पर मुझे याद करो, बाबा के थे एक एक गिट्टी खाते वे, तुम याद क तो वो चो एक एक गिट्टी खाते हुए क्योंकि भोजन पर आत्मा चाहे तो याद कर सकती है भोजन के समय पर कोई काम, कोई बायु मंडल कुछ भी डिस्ट्रैक्ट नहीं करता सिर्फ हमें इंद्री पर थोड़ी विजे पानी पड़ती है तो बाबा कहते हैं कम से कम ये वाला जो याद का खाता है वो जमा करो और बाबा कहते हैं भोजन भी अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो उसे भोजन ने पानी, चाए, कॉफी सब मिला कर बहुत सारा समय हमारा चला जाता है तो बाबा कहते हैं, अगर तुम ये एक टेव भी डाल लेंगे, ये एक अभ्यास कर लेंगे, कि जब भी कुछ मुख में डाल रहे हैं, तो बाबा को याद कर रहे हैं, तो हमारा माइन जो है वो association से चलता है, कि किसी भी दो चीज को connect कर लिया, तो फिर जैसे ही आप कुछ खा बाबा की यात का चाट अच्छा जम्मा हो जाएगा, और आप देखो भोजन का भी जो timing होता है, सारे दिन में कई बार पानी पे रहे हैं, चाई पे रहे हैं, कॉफ़ पे रहे हैं, कुछ न कुछ चलता है, तो वो क्या है, कई तरह कई टाइम के breaks हमारे होते हैं, और उस ब् याद करो, क्योंकि बाबा को मुख से याद नहीं करना है, बुद्धी से करना है, तो खाना मुख से खाओ, बाबा को याद करो, जैसे खाना खाते समय सोचते हैं, नमक कम है, चीनी ज्यादा है, ये ठीक नहीं बनाया, इसमें ये डालते तो अच्छा लगता है, या खाना खा परमधाम से आये हैं, बाबा का प्यार अनुभव करो, बाबा मेरे साथ भोजन कर रहा है, मैं बाबा को एक एक गिट्टी संकल्पों में खिलाते हुए भोजन स्विकार करो, तो बाबा केते हैं, इस प्रकार से ये भोजन करो, और कई बार भाई एक बहुत अच्छा एक्साम बैठ जाएगा और फिर आपको अपनी थाली से उसको खिलाते रहना होगा और खाते रहना होगा, तो बाबा केते हैं, इस प्रकार से जैसे ही आप कुछ खाने पीने लगो, तो देखो कि बाबा उपस थे थे, एना फिर बाबा को भी खिलाओ, स्वेयम बेखाओ, तो बाब यह में चीजे हैं, स्मृतिर लब्धा नश्टो मोहा बनो, नश्टो मोहा के साथ प्रेम स्वरूप बनो, प्रेम स्वरूप या कोई भी गुंड स्वरूप बनने के लिए हमें बाबा की याद चाहिए, क्योंकि आत्मा की ओरिजिनल स्थिती में आत्मा तब स्थित होगी बाबा को जानने के लिए बाबा की मुरली याद होनी चाहिए, है नसा बाबा को याद करने का सबसें इंट्रेस्टिंग और ईजी तरीका क्या है? आज बाबा के क्या कहा? आज बाबा ने क्या कहा और उस बाबा की जो महावाक्य जो याद आते हैं उन महावाक्यों से बाबा की जो हमारे प्रतिक्यर है, प्यार है, उना है वो सब कुछ जो हमें मिल रहा है बाबा जो शक्ती भर रहे, दिशा दे रहे वो सारी बातें हमें याद आने चाहिए और उस अनुभव में स्थित होना है